नमस्कार, आदाब, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पर। सो, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है send Telegram notification for new WooCommerce orders. Okay, so हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि हमारे WooCommerce पे जब भी कोई न्यू ऑर्डर क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली टेलीग्राम पे एक मैसेज, टेलीग्राम के ग्रुप पे एक मैसेज सेंड हो जाए उस ऑर्डर से रिलेटेड। ओके, सो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना होगा? ऐसा करने के लिए हमें WooCommerce का टेलीग्राम से इंटीग्रेशन कराना होगा। तो चलिए वो तो हम करा लेंगे, लेकिन उससे पहले हम इन दोनों एप्लीकेशंस के बारे में जान लेते हैं। दोनों ही काफ़ी ज़्यादा फेमस एप्लीकेशन है, फिर भी बता देता हूँ। WooCommerce एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम हमारी जो है चीज़ें बेचते हैं व खरीदते हैं। ओके, और टेलीग्राम क्या है, एक इंस्टेंट मैसेजिंग एप्लीकेशन है जिससे हम मैसेजेस वगैरह करते हैं और जो है ग्रुप्स वगैरह बनाते हैं। ओके, सो हमें इन दोनों का कराना है इंटीग्रेशन। अब आप पूछेंगे कि ऐसा क्यों करेंगे, तो टाइटल पढ़ के आपको समझ में आ ही रहा होगा। एग्जाम्पल दे देता हूँ फिर भी। मान लीजिए WooCommerce पे मैं अपने प्रोडक्ट्स जो हैं वो सेल करता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई कस्टमर आके मेरा प्रोडक्ट खरीदे, ऑर्डर करे, तो उस ऑर्डर की डिटेल्स जो है मेरे टेलीग्राम का एक ग्रुप जो बना है जिसके अंदर मेरे कलीग्स जो हैं ऐड हैं, जिनको मैं इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि इस इंसान ने जो है ये ऑर्डर दिया है, इसके लिए हमें प्रिपरेशन करनी है, तो उनको ऑटोमेटिकली टेलीग्राम के ग्रुप पे जो मेरी टीम है उन लोगों को पता चल जाए कि ये ऑर्डर क्रिएट हुआ है। That's why मैं जो है ये इंटीग्रेशन बनाऊंगा। ओके, लेकिन एक प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम क्या है कि WooCommerce का टेलीग्राम से कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। ठीक है, कोई बात नहीं, डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो इन दोनों का डायरेक्ट कनेक्शन कराने के लिए इस वीडियो में हम यूज़ कर रहे हैं एक सॉफ्टवेयर का जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक इंटीग्रेशन एंड Automation सॉफ्टवेयर है जो हमें हेल्प करेगा WooCommerce को टेलीग्राम से इंटीग्रेट करने में। सो, ये मैं कैसे करूंगा ये मैं आपको इस वीडियो में बता ही दूंगा। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि इस Automation को सेट करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग का आना ज़रूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल बंदा भी ये Automation एकदम आसानी से सेट कर सकता है। सो, ये Automation मैं कैसे करता हूँ इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सो ये है मेरी WooCommerce की शॉप और ये है टेलीग्राम का वेब का एक ग्रुप जिसका नाम है WooCommerce order. मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ से जैसे ही कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करूँगा तो उसकी डिटेल्स जो है, नोटिफिकेशन जो है यहाँ पे सेंड हो जाएगा कि ये ये प्रोडक्ट है, है ना, और इस, इस कस्टमर ने जो है इस प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है और वो एक्सेट्रा एक्सेट्रा जगह पे रहता है। ठीक है, तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ठीक है, मैं आयरन प्रेस जो है ऑर्डर करता हूँ। एक आयरन प्रेस पे क्लिक करके जो है इसको मैं ऐड टू कार्ट पे क्लिक करके इसको ऑर्डर करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, ऑर्डर करता हूँ, फिर प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करूँगा। Then यहाँ पे मैं जो है फिल कर दूंगा डिटेल्स। ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने फिल करके रखी है डेनियल्स जो एक्सेट्रा एक्सेट्रा लास्ट तक हमने सब कुछ फिल कर दिया है। Then यहाँ पे मैं कैश ऑन डिलीवरी पे क्लिक करके प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, तो मैंने ऑर्डर जो है वो प्लेस कर दिया है, है ना, ऑर्डर प्लेस कर दिया है मैंने।
ऑर्डर प्लेस कर दिया, ऑर्डर नंबर ये है, डेट है फोर्टीन अक्टूबर को और ईमेल एड्रेस है डेनियल्स जो ये रहा और फलाना सब कुछ है हमारे सामने ना, ठीक है। तो हम आ जाते हैं वापस से अब हमारे टेलीग्राम वेब पे और चेक करते हैं कि वहाँ पे कोई मैसेज आया है कि नहीं। तो अभी तक तो हमारे पास मैसेज नहीं आया इस ग्रुप पे, रिफ्रेश करके चेक करते हैं। ओके सो यस, यहाँ पे हमारे सामने सक्सेसफुली जो है मैसेज आ गया है, new customer created Daniels जो has ordered iron press, he lives in Arera colony E three. Okay so ये हमने कैसे किया, ये हमने कुछ इजी स्टेप्स को फॉलो करके किया। वो इजी स्टेप्स क्या है मैं आपको अभी बताता हूँ। ओके ओके सो इस Automation को सेट करने के लिए हमें सिर्फ इन थ्री इजी स्टेप्स को फॉलो करना होगा और मेरे वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। इफ़ अगर आप मेरा वीडियो लास्ट तक देख लेते हैं तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं कि आप इस Automation को बहुत ही आसानी से सेट करना सीख जाएंगे और आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। तो चलिए जानते हैं थ्री स्टेप्स क्या हैं, ईजी स्टेप्स। फर्स्ट स्टेप है connect Pabbly Connect to WooCommerce with the help of webhook URL. Okay, सबसे फर्स्ट हमें हमारे WooCommerce को कनेक्ट करना है Pabbly Connect से with the help of webhook URL. Webhook URL हमें Pabbly Connect देगा। ओके, सेकंड स्टेप है हमारी collect the data from WooCommerce in Pabbly Connect. जब WooCommerce Pabbly Connect से इंटीग्रेट हो जाएगा तो WooCommerce ऑटोमेटिकली डेटा सेंड करेगा Pabbly Connect को, ठीक है। जब भी उसके अंदर कोई ऑर्डर क्रिएट होगा तो हमें Pabbly Connect में जाना है और उस डेटा को कलेक्ट करना है। ऐसा करने पे हमारी सेकंड स्टेप भी जो है वो डन हो जाएगी। थर्ड स्टेप है हमारी send the same data to Telegram to send a message. जो डेटा हमें WooCommerce से मिला है हमें मतलब किसको, Pabbly Connect को, वही सेम टू सेम डेटा उठा के हमें सेंड कर देना है टेलीग्राम को, जिससे टेलीग्राम क्या करे एक ग्रुप में मैसेज सेंड कर दे। ऐसा करने पे हमारा Automation जो है वो एकदम सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं हमारी फर्स्ट स्टेप को डन करने। ओके, सो सबसे पहले हम हमारे ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. So ये है Pabbly डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट। देन अब हम क्लिक करेंगे प्रोडक्ट्स पे। ओके, सो प्रोडक्ट्स पे क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। सो यस, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने आ गया है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज, कुछ इस तरह से दिखता है। देन अब हमको क्लिक करना होगा साइन अप फ्री पे। आप क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए, ओनली टू मिनट्स लगेंगे। मैंने अपना अकाउंट जो है ऑलरेडी बना लिया है, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। ओके सो साइन इन पे क्लिक करने के बाद मैंने लॉगिन पे क्लिक किया और लॉगिन कर दिया अपने क्रेडेंशियल्स डाल के। देन नीचे स्क्रॉल करूँगा, एक ऑप्शन है Pabbly Connect का, उस पर क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ के ऊपर। देन एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो गया है Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन है क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर क्लिक करूँगा। देन अब मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा, WooCommerce to Telegram.
क्लिक करूँगा क्रिएट पे। ओके सो क्रिएट पे क्लिक करने के बाद मेरे वर्क फ्लो का नाम हो गया है WooCommerce टू टेलीग्राम। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पे क्लिक करके आप ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी बिना किसी परेशानी के और एकदम फ्री में। तो वर्कफ्लो को नाम देने के बाद हमारे सामने आ गई हैं कुल दो विंडोज़, एक है ट्रिगर विंडो, एक है एक्शन विंडो। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये ट्रिगर क्या होता है और एक्शन क्या होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ। ट्रिगर का मतलब होता है व्हेन दिस हैपेंस, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब होता है डू दिस, ऐसा कर दो। ओके सो हमारे टॉपिक के अनुसार हम क्या करने जा रहे हैं, हमारा ट्रिगर जो होगा वो होगा। तो पहले हम टॉपिक जान लेते हैं। WooCommerce में ऑर्डर क्रिएट होने पर टेलीग्राम के ग्रुप पे मैसेज सेंड हो जाए। तो हमारा जो ट्रिगर हुआ WooCommerce में ऑर्डर क्रिएट होना हुआ, तो हम फर्स्ट एप्लीकेशन चूज़ करेंगे WooCommerce। Then trigger event में हम देखेंगे कि यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं, हम हमारे वर्कफ्लो के अकॉर्डिंग इनमें से किसी को भी चूज़ कर सकते हैं। एंड अभी जो हमारा वर्कफ्लो है वो है न्यू ऑर्डर क्रिएटेड वाला, तो हम क्या चूज़ करेंगे, न्यू ऑर्डर क्रिएटेड। ओके, हम चाहते हैं कि हमारा ट्रिगर कब काम करे, जब न्यू ऑर्डर क्रिएट हो तब काम करे। ओके, देन अब हम आ जाएंगे एक्शन पे। एक्शन में हम क्या चाहते हैं, एक्शन में हम चाहते हैं कि हमारा जो टेलीग्राम पे मैसेज सेंड हो जाए। तो हमारी सेकंड एप्लीकेशन होगी टेलीग्राम। ओके, सेकंड एप्लीकेशन है हमारी टेलीग्राम जो हमने सेलेक्ट कर ली है। देन जो इसमें होगा हमारा एक्शन इवेंट, यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं, इनमें से आप किसी को भी चूज़ कर सकते हैं। बट uh, मुझे जिसको चूज़ करना है वो है अपना, नीचे आऊँगा, send a text message in H T M L. Okay, send a text message और और a reply in H T M L. Okay, तो मैंने इसको जो है सिलेक्ट कर लिया है। ओके, ऐसा करने पे मेरा एक्शन भी जो है वो कंप्लीट हो गया है। ओके, अब ऊपर आ जाते हैं वापस, ठीक है, ट्रिगर पे आ जाते हैं, ट्रिगर कंप्लीट करते हैं हमारा, इंटीग्रेट करते हैं हमारे WooCommerce को Pabbly Connect से क्लिक करके कॉपी करते हैं। सबसे पहले हम एक वेबहुक यूआरएल इसको, और Pabbly Connect ने हमको दिए हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस, उनको फॉलो करते हैं। ओके, इस वेबहुक यूआरएल को कॉपी करके ये दिए गए इंस्ट्रक्शंस को हम फॉलो करते हैं। पहले हम चलते हैं हमारे WooCommerce पे। ओके, सो ये है WooCommerce पे हम आ गए, वर्डप्रेस है, इसमें WooCommerce ओपन है मेरा। देन मैं क्लिक करूँगा WooCommerce की सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद मैं क्लिक करूँगा एडवांस्ड पे। ओके, एडवांस्ड पे क्लिक करने के बाद, है ना, एडवांस्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा वेबहुक्स का, इस पर क्लिक करूँगा वेबहुक्स पे। ओके, देन वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद, है ना, वो सारी वेबहुक्स मेरे सामने आ जाएंगी जो बनी हुई हैं। तो मैं क्या करूँगा, मैं क्लिक करूँगा ऐड वेबहुक्स पे। ओके, ऐड वेबहुक्स पे क्लिक करूँगा क्योंकि मैं एक न्यू वेबहुक जो है वो क्रिएट करना चाहता हूँ। देन मैं अभी अपनी वेबहुक को जो है नाम दे दूंगा, है ना, नाम दे दूंगा मैं अपनी वेबहुक को। तो क्या नाम देता हूँ मैं, सिंपल नाम दे देता हूँ जो है WooCommerce WooCommerce to Telegram, ठीक है, है ना। इसका इन स्टेटस जो है एक्टिव कर देता हूँ डिसेबल से। Then topic जो है मेरा है ऑर्डर क्रिएशन का, तो मैं ऑर्डर क्रिएटेड का जो है इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ टॉपिक को। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो डिलीवरी यूआरएल है, है ना। डिलीवरी यूआरएल जो हमें Pabbly Connect ने दी है, जिसको हम यहाँ से कॉपी करते हैं और चलते हैं WooCommerce में और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। पेस्ट करने के बाद नीचे आएंगे, देखेंगे सीक्रेट ब्लैंक रहने देंगे, इसको हम कुछ भी नहीं करेंगे। सेव वेबहुक्स पे क्लिक कर देंगे। ओके, सो सेव वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद जो है वेबहुक जो है सक्सेसफुली सेव्ड हो गई है। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect में वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स वहाँ पे बता रहा है या नहीं। सो मैं आ गया Pabbly Connect पे। सो यहाँ पे जो है सक्सेसफुली वेबहुक जो है रिसीव हो गई, रिस्पॉन्स रिसीव हो गया है, वेबहुक आईडी मतलब कनेक्ट हो चुका है हमारा जो है WooCommerce। अब हम जब भी कोई ऑर्डर जो है वो क्रिएट करेंगे, है ना, जब भी इसको रिकैप्चर वेबहुक पे हम लोग क्लिक कर देंगे, है ना। अब हम जब भी कोई ऑर्डर क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे जो है उसकी डिटेल्स आ जाएंगी। तो चलिए चल के पहले हम ऑर्डर क्रिएट करते हैं। ओके, ऑर्डर्स पे क्लिक करते हैं। ओके, ऑर्डर्स पे क्लिक करते हैं। Then orders पे क्लिक करने के बाद हम एक काम करते हैं, स्टोर विजिट कर लेते हैं और वहाँ से हम जो है एक ऑर्डर करेंगे, है ना, एक डमी ऑर्डर करेंगे, है ना। सो यहाँ पे से मैं जो है ख़रीदता हूँ, यहाँ पे से मैं ख़रीद लेता हूँ ये iron press. Okay, iron press को मैं ख़रीद लेता हूँ। ऐड टू कार्ट पे क्लिक करूँगा, then है ना प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करूँगा। Then यहाँ पे मैं सारी डिटेल्स जो है फिलअप कर दूँगा, जैसे कि Gary first name, Monroe last name, company Pabbly, okay है ना, इंडिया सही है, नेहरू नगर भी सही है, Bhopal state, Madhya Pradesh, pin code ये रहा, phone number, email address etcetera etcetera. Then cash on delivery पे क्लिक करके मैं ऑर्डर को प्लेस कर दूंगा। ओके, ऑर्डर को प्लेस कर दूंगा, ठीक है। ओके, सो जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुली प्लेस्ड हो गया है। Thank you, your order has been received, order हो चुका है, है ना, जिसकी डिटेल्स हमारे सामने। अब हम चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास जो है ये डिटेल्स पहुंची हैं या नहीं। तो Pabbly Connect में आता हूँ और चेक करता हूँ। यहाँ पे अभी तक तो यहाँ पे मेरे सामने कोई डिटेल्स नहीं आई हैं, है ना, कोई भी डिटेल्स नहीं आई हैं अभी तक तो। ओके, सो कुल 30 से 40 सेकंड का वक्त लिया रिस्पॉन्स ने आने में, है ना। 30 से 40 सेकंड के बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और हमारे पास जो है डिटेल्स आ गई हैं, जैसे कि first name, last name, company, address, city, state, passcode, जो भी हमने वहाँ पे फिल किया था वो सारी डिटेल्स जो हैं हमारे सामने आ गई हैं सक्सेसफुली, है ना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमने सक्सेसफुली अभी इंटीग्रेट कर दिया है WooCommerce को Pabbly Connect से और हमने सेकंड स्टेप भी कंप्लीट कर दिया है। हमने डेटा को कलेक्ट कर लिया है हमारे Pabbly Connect के अंदर WooCommerce से जो डेटा हमें मिला था, ओके, है ना।
तो अब हम क्या करते हैं, अब हम क्या चाहते हैं ना, अभी हमने हमारा जो सिक्सटी परसेंट वर्क फ्लो है, Automation है, वो कंप्लीट कर दिया है। अब बस हमें क्या करना है, अब हमें टेलीग्राम के ग्रुप पे एक मैसेज करना है जहाँ पे जो है हमारे कस्टमर्स मौजूद हैं, है ना, जिनको हमें इन्फॉर्म करना है कि आपका जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुली हो गया है। ओके, तो उसके लिए मुझे सबसे पहले जो है टेलीग्राम को कनेक्ट करना होगा Pabbly Connect से। ऐसा करने के लिए मैं क्लिक करूँगा कनेक्ट पे। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद क्लिक करूँगा ऐड न्यू कनेक्शंस पे। Then मैं ऐड न्यू कनेक्शंस पे क्लिक करूँगा तो ये मुझसे मांग रहा है token. Okay, enter the token. तो यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस आपको पहले से ही दिए हुए हैं, मुझे पता है, है ना, इसलिए मैं आपको ओरली बता रहा हूँ। अगर आप कहीं पे अटक जाते हैं तो आप यहाँ से देख के भी कंफर्म कर सकते हैं। तो चलेंगे हम हमारे टेलीग्राम वेब पे। सो ये है मेरा टेलीग्राम वेब। अब मैं यहाँ पे सर्च करूँगा बॉट फादर, ठीक है, ये है बॉट फादर। तो मैंने यहाँ पे जिसके आगे ब्लू टिक लगा हुआ है ओरिजिनल वाला बॉट फादर हमने सर्च किया। Then अब हम सर क्लिक यहाँ पे टाइप करेंगे slash new slash new bot. Okay, sorry, हम यहाँ पे टाइप करेंगे slash slash new bot. Okay, ठीक है, all right, a new bot, how are you going to call it. तो हम क्या नाम देना चाहेंगे बोट को, तो मैं नाम दूंगा WooCommerce बोट। ठीक है, ठीक है, WooCommerce बोट मैंने नाम दिया उसको। अब जो है हमें उसको एक यूज़र नेम देना है। एग्जाम्पल उसने दिया है टेट्रिस बोट और टेट्रिस अंडरस्कोर बोट होना चाहिए ना, लेकिन लास्ट में बोट ज़रूर लगा होना चाहिए। ठीक है, तो हम इसको नाम दे देते हैं WooCommerce, okay, WooCommerce underscore one two three underscore bot. ठीक है, सो यस, यहाँ पे जो है हमारा बॉट सक्सेसफुली बन गया है, है ना। You will find it at, ये वाली लिंक पे हमको मिल जाएगा। तो हम उसको यहाँ क्लिक करके कैंसिल करते हैं इधर, है ना, uh, और यहाँ पे से हम उसको ढूंढ लेंगे। ओके, ओपन टेलीग्राम डेस्कटॉप, तो यहाँ पे डेस्कटॉप पे ओपन करके ये रहा, आ, हमारे बोट को हम ढूंढ लेंगे यहाँ पे क्लिक करके। सो ये रहा बोट, है ना। स्टार्ट पे क्लिक कर दूंगा मैं, है ना। ये हमारा टेलीग्राम डेस्कटॉप है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा छोटा दिख रहा होगा शायद आपको। यहाँ नीचे स्टार्ट का एक ऑप्शन है, तो मैं इस बोट को स्टार्ट कर दूंगा। सो यहाँ पे मैंने स्टार्ट कर दिया है, बोट अभी जो है स्टार्ट हो गया है। अभी इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, वापस आ जाता हूँ अपनी वेब पे जहाँ पे सब बड़ा बड़ा दिख रहा है ना, सब कुछ विजिबल है। ओके, तो अब हमें मिला है token, use this token to access the H T T P A P I. Okay, so ये टोकन हमको कहाँ डालना है, Pabbly Connect में। ये हम यही टोकन हम जो है लेने आए थे इधर बोट फादर के पास। सो इस टोकन को करना है कॉपी, चलना है Pabbly Connect में और यहाँ पे लाके पेस्ट कर देना है। ओके, यहाँ पे लाके पेस्ट कर देना है, देन क्लिक करना है सेव पर। ठीक है, सेव पर क्लिक कर देना है। तो अभी जो है लोडिंग चल रही है। सेव पर क्लिक करने के बाद अभी जो है सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है टेलीग्राम बोट मेरे Pabbly Connect से। कनेक्टेड होने के बाद ये लिखा हुआ है कनेक्टेड, देन कनेक्ट होने के बाद जो है यहाँ पे ऊपर मेरे को सबसे ऊपर दिख रही है एक ब्लैंक फील्ड चैट आईडी, तो हमें यहाँ पे चैट आईडी डालना होगी। ठीक है, चैट आईडी हम कहाँ मिलेगी, तो मैं उससे पहले हमको कुछ करना होगा, है ना। उससे पहले हमें हमारे बोट को, हमें पहले एक ग्रुप क्रिएट करना होगा और हमारे बोट को एक जो है वो बनाना होगा, उसका एडमिन बनाना होगा हमारे बोट को। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा अपने टेलीग्राम वेब पे और वहाँ जाके एक न्यू ग्रुप जो है उसको क्रिएट करूँगा। ठीक है, उसमें मैं ऐड करूँगा मेरे बॉट को, तो मैं सर्च करता हूँ इधर मेरे बॉट को। ठीक है, WooCommerce कॉमर्स बॉट के नाम से मैंने बनाया था उसको, तो वो ये होगा WooCommerce बॉट। ठीक है, ये हैगा मेरे साथ, मैंने जोड़ दिया है WooCommerce बॉट को, और एक मेरी जो फ्रेंड है मैं उसको जोड़ लेता हूँ। ठीक है, सुजाता। ठीक है, है ना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वो बॉट को और सुजाता को दोनों को जो है आ, पता चल जाए जब भी मैं कोई ऑर्डर क्रिएट करूँ तो। और ओके, ठीक है, यहाँ पे डिटेल्स आ जाए, है ना, आ, सुजाता को। और जो है अभी आप आपको जिन जिन को ऐड करना हो आप उन्हें कर सकते हैं कि आपको जिन जिन को नोटिफाई करवाना हो कि ये इस बंदे ने जो है यहाँ पे ऑर्डर कर दिया है, ये ये चीज़ ऑर्डर की है, तो वहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। मैं सिर्फ एग्जांपल के लिए एक जो है पर्सन को मैंने ऐड किया है सुजाता को। ठीक है, मान लीजिए मेरी टीम में है और इसको मैं नोटिफाई करवाना चाहता हूँ कि एक ऑर्डर आया है। ओके, सो मैंने यहाँ पे जो है ये ग्रुप बना दिया है। ओके, ग्रुप को नेम दे देता हूँ WooCommerce order orders, WooCommerce orders. ठीक है, मैंने नेम दे दिया ग्रुप को, देन क्रिएट कर देता हूँ। सो यस, यहाँ पे अभी जो है WooCommerce ऑर्डर्स करके एक ग्रुप क्रिएट हो गया है, तीन मेंबर्स हैं जिसके अंदर ना। ओके, सो अब हमको क्या करना है, अब हमको आ, हमारा जो है बॉट को एडमिन बनाना है। ओके, लेकिन एक दिक्कत है कि हम वेब के अंदर जो हम मैंने अभी ओपन करके रखा है ये है टेलीग्राम वेब। टेलीग्राम वेब से हम किसी को भी जो है किसी ग्रुप का या फिर कहीं का भी मेंबर नहीं, वो मेंबर बोल रहा हूँ, एडमिन नहीं बना सकते। तो उसके लिए हमें हमारा जो है ओरिजिनल डेस्कटॉप खोलना होगा, जो कि ये है। यहाँ से हम बना सकते हैं, ओपन करेंगे WooCommerce ऑर्डर्स का जो है हमारा, या तो आप मोबाइल से भी कर सकते हैं या फिर अपने डेस्कटॉप पे जो है टेलीग्राम का एप्लीकेशन डाउनलोड करके भी रख सकते हैं, जो मैंने किया है अभी तो मेरे सामने है। ठीक है, अब हमको बनाना है हमारे बोट को एडमिन। ऐसा करने के लिए यहाँ क्लिक करेंगे और नीचे हमारा जो बोट है WooCommerce बोट, उस पर राइट क्लिक करके प्रमोट टू एडमिन पे क्लिक कर देंगे। देन हम क्लिक कर देंगे सेव पे। नाउ अब हमारा जो बोट है वो एडमिन बन गया है, है ना। अब हम ओपन कर लेते हैं हमारा जो है हमारा जो नाउ अब हमारा जो बोट है वो एडमिन बन गया है। अब हम ओपन कर लेते हैं हमारा जो है टेलीग्राम वेब। वहाँ पे हमें मिलेगी चैट आईडी। ओके ओके सो ये है हमारा टेलीग्राम वेब। यहाँ से हम जो है चैट आईडी को कॉपी कर लेते हैं। ओके, अब पहले हम ओपन करेंगे हमारा ग्रुप जो है, है ना, WooCommerce का जो ग्रुप है, ये वाली वेब है, सॉरी है ना, इसको हम हटा देते हैं। ये वाली वेब है हमारी टेलीग्राम वेब। ओके, ये वाला ग्रुप है हमारा WooCommerce orders वाला। देन हम यहाँ पे से जो है चैट आईडी जो होती है ये एस के बाद से कॉपी करना रहता है हमको यहाँ तक, ठीक है, अंडरस्कोर तक, एस के बाद से अंडरस्कोर तक कॉपी किया, Pabbly Connect पे आए वापस यहाँ पे पेस्ट कर दिया। जैसा कि यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि हमें यूज़ करना है minus hundred. Okay, so minus hundred हम यहाँ पे कर देते हैं इसको, ठीक है। देन टेक्स्ट मैसेज में हम किस तरह का टेक्स्ट मैसेज सेंड करना चाहते हैं वो हम यहाँ पे जो है लिख देंगे। ओके, सो मैं यहाँ पे सिंपल मैसेज जो है टाइप भी करूँगा, मैप भी करूँगा। आप बोलेंगे अब मैप करना किसे कहते हैं, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा कि मैप करना क्या होता है। Okay, so new customer created के बाद जो है मैं मैप करूँगा कस्टमर का नेम, एंड फिर ही ऑर्डर्ड के बाद मैं मैप करूँगा क्या ऑर्डर किया है उसने, और ही लिव्स इन उसका, उसके बाद करूँगा मैं उसका एड्रेस मैप। ओके, आपको जैसा यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज टाइप करना हो आप वैसा कर सकते हैं। मुझे सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए अपने कलीग्स को यही बताना है तो मैं सिर्फ ऐसे ही कर दूँगा। ओके, सो मैं इसके आगे एक जो है डैश और लगा दूंगा, फिर इसके बाद मैं मैप करूँगा। अब आपको मैं मैप करना बताने वाला था। ओके, सो मैप करना मीन्स जो डेटा हमें ट्रिगर एप्लीकेशन से मिला है वही data same to same data हम जब हमारी एक्शन एप्लीकेशन में सिलेक्ट करके ऐड कर देते हैं तो उसे हम कहते हैं मैपिंग। ओके, सो यहाँ पे मैंने आप एग्जांपल देके समझा देता हूँ। मैंने क्लिक किया टेक्स्ट मैसेज के ब्लैंक फील्ड पे, देन नीचे एक ऑप्शन आने लगा WooCommerce ऑर्डर क्रिएटेड का। तो मैंने WooCommerce पे क्लिक, क्लिक किया तो वो सारा का सारा डेटा ओपन हो गया जो मुझे WooCommerce से मिला था। अब मुझे क्या करना है, मुझे अपने अपने काम की चीज़ों को सिलेक्ट करके ऐड करते जाना है। जैसे कि न्यू कस्टमर क्रिएटेड के आगे मैं कस्टमर का नेम लगा देता हूँ गैरी मॉनरो, ठीक है, स्पेस देके मॉनरो भी कर देता हूँ। कहाँ है मॉनरो, ये रहा, ठीक है। और हैज़ ऑर्डर, ऑर्डर क्या है उसका, क्या ऑर्डर किया है गैरी मॉनरो ने, तो यहाँ पे मैं स्लैश दे के ओके यहाँ पे ऑर्डर भी उसका जो ऑर्डर किया है उसने वो मैप कर देता हूँ, है ना। आइटम, आइटम करके होगा वो आइटम, ठीक है, iron press. Okay, iron press order की है, has ordered iron press, he lives in address. अब मैं यहाँ पे मैप कर दूंगा। ओके, क्लिक करूँगा, यहाँ पे सर्च करूँगा एड्रेस, ये रहा एड्रेस। ओके, ठीक है, इतना काफ़ी है। आ, बस मैं इतना ही मैसेज करना चाहता हूँ। आप कैसा भी मैसेज कर सकते हैं, मैं सिर्फ आपको ये एग्जांपल दे रहा हूँ ना। ओके, एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। अब मैं क्लिक कर दूंगा save and send test request पे, and save and send test request पे क्लिक करने के बाद जब मैं जाऊँगा अपने टेलीग्राम वेब पे वापस, तो इस ग्रुप में जो है ऑटोमेटिकली एक मैसेज सेंड हो जाएगा। तो चलिए करके दिखाता हूँ। Save and send test request पे क्लिक किया, तो yes, save and send test request पे क्लिक करने के बाद रिस्पॉन्स सक्सेसफुली रिसीव्ड हो गया है एंड रिस्पॉन्स जो है वो पॉजिटिव है। चल के चेक करते हैं, नोटिफिकेशन बता रहा है एक, ओके सो यस, यहाँ पे हमारे पास सक्सेसफुली एक नोटिफिकेशन आया है, मैसेज आया है, new customer created, Gary Monroe has ordered iron press, he lives in Nehru Nagar B. Okay so इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमने सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया है हमारे जो है WooCommerce को टेलीग्राम से, वो भी सिर्फ Pabbly Connect की हेल्प से। ना सिर्फ इन एप्लीकेशन को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हैं, ऑटोमेट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी परेशानी के। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं एक बार ये Automation जो है एक बार और चेक कर लेता हूँ, इसका इंटीग्रेशन जो है मैंने सही से बनाया है कि नहीं, है ना। एक बार मैं क्या करता हूँ, टेस्टिंग कर लेता हूँ। मैं चल के WooCommerce पे एक नए नाम के साथ एक न्यू ऑर्डर जो है वो क्रिएट करता हूँ और देखता हूँ कि मेरे टेलीग्राम पे वो मैसेज आता है या नहीं। तो मैं चलता हूँ मेरे जो है वापस से अपना स्टोर पे, ओके, है ना, स्टोर पे चलता हूँ मैं वापस से। पहले वर्डप्रेस ओपन करके मैं, है ना, यहाँ पे क्लिक करके जो है अपना मैं स्टोर विज़िट करता हूँ और वहाँ पे से फिर से कोई नई चीज़ जो है मैं ऑर्डर करता हूँ। ओके, नई चीज़ ऑर्डर करता हूँ, मान लीजिए जे बी एल के जो स्पीकर्स हैं ये मैं ऑर्डर कर लेता हूँ, ठीक है, जे बी एल के स्पीकर्स ऑर्डर कर लेता हूँ। ऐड टू कार्ट पे क्लिक करता हूँ। ओके, ऐड टू कार्ट पे क्लिक करने के बाद प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करता हूँ। देन मैं यहाँ पे एक नए नाम के साथ जो है एंट्री करता हूँ, डेनियल्स जो, डेनियल्स जो Pabbly, ठीक है, Pabbly वेबली सब सब कुछ हमने डेनियल्स जो नाम चेंज कर दिया है। देन अभी यहाँ पे हम एड्रेस भी चेंज कर देते हैं, Arera colony E three, okay, near Archies gallery, near near Sagar Gere, okay, near Sagar Gere, ठीक है, भोपाल, ठीक है, पिन कोड वगैरह सब। और यहाँ पे ईमेल एड्रेस मैं चेंज कर देता हूँ, डेनियल्स जो ज़ीरो नाइन ज़ीरो, ठीक है। देन मैं क्या करता हूँ, कैश ऑन डिलीवरी पे करके ऑर्डर जो है प्लेस कर देता हूँ। फिर मैं चल के अपने टेलीग्राम वेब पे चेक करूँगा कि वहाँ पे कोई मैसेज आया है या नहीं, ठीक है। तो ये अभी तक तो एक ही मैसेज है, अभी कोई भी मैसेज नहीं आया है। यस, तो यहाँ पे अभी जो है thank you, your order has been received, successfully order received हो गया है एंड मेरे पास नोटिफिकेशन भी आ गया है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, new new customer created Daniels जो, डेनियल्स जो का नाम का कस्टमर है जिसने ऑर्डर किया है J B L extreme portable wireless Bluetooth speaker black, he lives in Arera colony. Okay, so यहाँ पे हमें डिटेल्स मिल गई हैं, है ना। इसका मतलब क्या है कि हमारा Automation एकदम परफेक्टली काम कर रहा है। अब जब भी जाके हमारे WooCommerce से कोई चीज़ खरीदेगा तो हमारे टेलीग्राम के ये वाले ग्रुप पर जो है मैसेज सेंड हो जाएगा ऑटोमेटिकली और मेरी कलीगों को पता चल जाएगा, वो लोग ऑर्डर प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। तो जाते जाते एक बात फिर से आपको बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, जिस पर क्लिक करके ये सेम अमेजिंग वर्कफ्लो आप अपने अकाउंट में यूज़ कर सकते हैं, वो भी एकदम आसानी से फ्री में। ओके।
इस Automation में अगर आपको कोई दिक्कत आती है, इस वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या आप हमारी टीम से या मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर। और अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, तो आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ दी गई हुई लिंक पर। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा और ये वीडियो आपने पसंद किया है तो आप इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.